R N RAJ math class में आपका स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे संख्यांकी भाग टू, क्लास आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह के लिए। मैं संख्यांकी में आज बताऊंगा माध्यिका। माध्यिका पढ़ेंगे सम संख्या के लिए। इसके मैं पिछले अध्याय में संख्यांकी में माध्यिका विषम संख्या के लिए पढ़ा चुका हूं। अब पढ़ेंगे सम संख्या के लिए माध्यिका का सूत्र होता है एन बाई टू पद plus N by two plus one पद और पूरे एक बटा में दो। आपको क्वेश्चन कैसे मिलेगा? कुछ इस तरीके से मिलेगा। करा कि तीन, सात, पांच, नौ, ग्यारह, बारह का माध्यिका ज्ञात करो। जब भी हमको माध्यिका ज्ञात करने के लिए कहे, सबसे पहले हम आरोही क्रम में लिखेंगे। हम जानेंगे कि आरोही क्रम क्या होता है। आरोही क्रम का मतलब होता है छोटे से बड़े क्रम, या कह सकते हैं कि बढ़ते क्रम में। तो इसको आरोही क्रम में लिखें। सबसे छोटा नंबर कौन है? तीन, पांच, सात, नौ, ग्यारह और बारह। उसके बाद हम नंबर काउंट करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, यानी एन का मान कितना निकल के आया? छह। अब हम आपको बताए हैं कि माध्यिका बराबर सूत्र होता है एन बाई टू वहां पर plus N by two plus one वहां पर पूरे एक बटा में दो। एन का मान कितना है? छह, तो मैंने यहां छह रख दिया, छह बटा में दो वहां पर प्लस छह बटा में दो प्लस वनवा पद पूरे एक बटा में दो। जब इसको दो से कटाएंगे तो ये तीन बार में कटेगा, यानी तीसरा पद प्लस इसको कटाएंगे तो ये तीन बार में और तीन में एक जोड़ देंगे तो ये चार, यानी चौथा पद और पूरे एक बटा में दो। यानी हम देखेंगे आरोही क्रम में तीसरा पद कौन है और चौथा पद कौन है। यानी तीसरा पद आपका दिख रहा है सात और चौथा पद दिख रहा है नौ। तो मैंने यहां लिख दिया सात प्लस नौ बटा में दो। इसको जोड़ेंगे तो कितना आएगा? नौ और सात जोड़ेंगे तो सोलह, सोलह बटा में दो, यानी दो से कटाएंगे तो ये आठ बार में कट जाएगा, यानी आपका माध्यिका कितना निकला? आठ निकल गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन करा कि पांच, चौदह, दस, बीस, तीस, दो, पच्चीस, चालीस का माध्यिका ज्ञात करिए। तो हम आपको बताए हैं कि ऐसे क्वेश्चन में सबसे पहले हम क्या करेंगे, आरोही क्रम में लिखेंगे।
आरोही क्रम में मैं लिख दिया। आरोही क्रम में लिखे, सबसे पहले दो, पाँच, दस, चौदह, बीस, पच्चीस, तीस और चालीस है। और उसके बाद से हम एन का मान निकालेंगे तो एन का मान कैसे निकालेंगे? नंबर गिनेंगे कितना है? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ। एन का मान कितना निकला सर? आठ। तो हम आपको बताए हैं कि माध्यिका बराबर सूत्र होता है, माध्यिका बराबर सूत्र होता है एन बाई टू वहाँ पद plus N by two plus one वहाँ पद, पूरे एक बटा में दो। तो एन का मान कितना है? आठ, आठ बटा में दो वहाँ पद प्लस आठ बटा में दो प्लस वनवा पद और पूरे एक बटा में दो। जब मैं इसको दो से कटाऊँगा तो ये चार बार में कटेगा, यानी चौथा पद प्लस इसको कटाएँगे तो चार बार में और चार में एक जोड़ेंगे तो पाँच हो जाएगा, यानी पांचवा पद। और पूरे एक बटा में दो। हम देखेंगे आरोही क्रम में चौथा पद कौन है और पांचवा पद कौन है। तो एक, दो, तीन, चार, यानी चौथा पद मेरा चौदह दिख रहा है और पांचवा पद मेरा बीस दिख रहा है। तो मैंने यहाँ इन दोनों को क्या किया, जोड़ लिया। तो जोड़ेंगे तो ये आएगा चौंतीस आएगा, चौंतीस बटा में दो। जब इसको कटाएँगे तो ये सत्रह बार में कट जाएगा, तो मेरा माध्यिका निकल के आया सत्रह। यह माध्यिका सम संख्या के लिए थी। मैं इसके पिछले क्लास में विषम संख्या के लिए पढ़ाया हूँ। I hope कि आपको समझ में आया होगा। Thank you.